है सकसे अपोर्ट सिस्टम है सकसे सपोर्ट सिस्टम है सकसे सपोर्ट सिस्टम है सकसे Thank you very much महादब भूत शुक्रिया दोस्तों सबी को नमस्कार आदाव सिशिकाल जैइंग जैवाज जैश्रेकिशना और दोस्तों आज का दिन बहुत ही शुक देना है आज हमारे बीच में हमारे ग्रेट डैनेमिक लेडर मिस्टर राम किसीनियादव जी है जिन्होंने जीरो से शुरुआत करके रहीरो तका सफरते किया है और एक साइकल स का हाथ और सिस्टम का और कंपनी का साथ लेके यह आने वाले टाइम में बहुत जल्दी युनिवर्सल क्राम नंबेडर मिस्टर राम किसान याद हो जी वेल्टम टार्गे स्वान अटार्गू मागुर जी बहुत-बहुत धन्यवाद साधर चानिस पर्स प्रणाम मागुर कि महुत जी मोका देने के लिए आज इस पेनल पर और सभी पार्टिशेपेंट्स को मेरा नमसकार और सभी उपस्ती इस पैनल पर सभी लिजेंड सभी मेरा नमसकार सभीandi का मैं कने सद्टम दिल से और बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं मागुर जी मैं स्क्रीन शेर कर सकता हूं बहुत बहुत बढ़े हैं और स्लाइड भी ओपन ओड़े बहुत बहुत बढ़े वंडर्फूल बहुत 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 धन्यवाद आप सभी का बहुत बहुत श्वागत है पूरे हिंदुस्तान में जहां जहां भी इस पैनल से कनेक्ट यूटूब लाइव पे और इस पैनल उपस्तित सभी का मैं बहुत बहुत शुक्रियादा करता हूं और सब का आज की शेनर जेटिंग म में मैं श्वागत करता हूं पूरे शेपशो परिवार की तरफ से आप सब का बहुत-बहुत श्वागत है और सबसे पहले मैं मागुर जी का बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि एक इंडिरेक्टली आम सब लोगों को इस पैनल के माध्यम से इस जूम पैनल और इस यूटूब के चैनल के माध्यम से हिंदुस्तान के इस्ट वेस्ट नोर्स साउथ चारों दिशाओं में 707 डिस्टिक में हर जगह है चाहे वेक्ति किसी भी काम में अपने में वेस्ट हो या फुल टाइमर हो लेकिन इस पैनल के माध्यम से अपने टीम को बढ़ाने में अपने आपको ग्रो करने में और अपने आपको एजुकेट करने में इस पैनल का बहुत बड़ा योगदान रहा है पिछले तीन साल में और यह हमारे महागुरु जी शिरी नर्सी ग्रेवाल जी के माध्यम और उनके विचार उनके एक सोच की वज़े से कि इंदुस्तान के कि किसी भी कोने में जम्मू कस्मीर से लेके कन्या कुमारी तक कोई भी वेक्ति कहीं भी काम कर रहा हो और किसी भी डिपार्टमेंट में काम कर रहा हो कैसे भी बीजी शुडूल में काम कर रहा हो लेकिन इस पैनल और इस चैनल के माध्यम से वो अपने आपको एजुकेट कर और सब को यह पैनल क्योंकि मैंने तो एक बड़ा लंबा चोड़ा अनभाव इस पैनल पर और यूटूब चैनल पर मिलता है तो मैं सर का बहुत बहुत आभारवक करता हूँ कि सर इतने सारे लोगों का भला इस चैनल के मादम से हो रहा है और इतने सारे लोग एजुकेट हो रहे हैं तो सर आपका बहुत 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 धन्यवाद सबसे पहले और मैं आप सब को बोलूँगा कि इस चैनल पर लाईए ज़्यादा ज़्यादा लोगों को और यहां से बहुत सारी चीजे सीखने का मोगा हम सब को मिलता है बहुत बहुत धन्यवाद मागू दिया हूँ साथियों सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ अपनी बात इस्टार्ट करूँ उस परमपत परमेश्वर का इश्वर का जिसको भी जिस रूप में हम मानते हैं और जिसकी वज़े से हम सभी लोग आज यहां पर इखटे हुए हैं हर दिन हमें मिलता है एनरजेटिक का दन्यवाद देते हैं जिससे हम सपने देखते हैं और उन सपनों को पूरा करने के लिए दमदारी से काम भी कर रहे हैं उसके बाद मैं दन्यवाद देना चाहता हूं हमारी वर्ल्ड किलास कंपनी शेप शोप का जिसकी वज़े से आज लाखो करोड़ों का जीवन बदल आज मेरे जैसे बिलकुल एकदम नॉर्मल बैक्राउंड से निकल के बहुत सारे स्टूडेंट बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपनी जोब करते हैं अपने सपनों को पूरा नहीं कर पा रहे हैं लेकिन आज सेप सोप एक मौका देता है रवेक्ति को कि वहां करके अपने से इस प्लेटफोर्म माद मुझे जिंदिकी बदलने वाले हैं और आज सेप सोप ने साबित कर दिया है नई नई चीजे ला करके नए ने हमारे सामने बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज दे करके हम सब को यह बता दिया है कि सेप सोप नंबर वन था नंबर वन है और बहु सपोर्ट सिस्टम का एजुकेशन मुझे मिला हम सब को मिला अल्टिमेट अचीवर जैसा गुरूप मुझे मिला मैं इन तीनों के कॉंबिनेशन की वज़े से आज यहां पर बैठा हुआ हूँ तो मैं चाहता हूँ एक जोड़दार ताली बजाई है सेप सोप के लिए और ह मैं आज आपके बीच में नहीं होता हैं में में अमारे सभी लीडर्स हमारे सभी ग्रेट मैंटर क्या सब आज सबी के साथ की वज़े से बहुत कुछ इन सब से सीखने का मौका मिला, सरलों का आश्रवाद मिला, जिसकी वज़े से मेरी जिन्दकी बदली, साड़े 19 साल की उमर में मैंने ये काम करना चालू किया, आज मुझे 34 एर हो गया है, तो लगातार 13-14 साल का जो सफर यहां पर रहा है, वो बहुती शांदार, बहुती खुबसूरत, बहुती जबरदस्त रहा है, जिनमें सबसे बड़ा योगदान मेरे इन सभी ग्रेट मेंटर्स का है, इनके आश्रवाद की वज़े से मैं या तक पहुचा हूँ, जोनोंने हर समय अच्छी इस्ततियों, चैख खराब इस् प्रेरित किया, और मुझे पता नहीं चला, मेरा 13-14 साल का सफर का पूरा हो गया, तो मैं मेरे सभी ग्रेट मेंटर्स का भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, जो भी कुछ आज मैं हूँ, मैं इन सब की वज़े से हूँ, इन सब के बिना मैं कुछ नहीं हूँ और आज जो भी कुछ हूँ, मैं इन ही की वज़े से हूँ, क्योंकि अगर मेरे जीवन में नहीं आये होते तो मैं साइद आज आज आपके सामने नहीं होता हूँ, इस्पेशल धन्यवाद मैं स्रियोगे श्यादव जी का जेना चाहता हूँ, यह मेरे बिजनिस गुरू है, जो मेरे great mentor है, जिन्हों ने एक छोटी सhriver के लड़के की इंगली पकड़ी और हमेशा होसला दिया, हमेशा साथ दिया, और हमेशा भाई की तरह हुरू की तरह हमेशा साथ रखा और हमेशा ये बात बताई कि मिलकर के इतियास लिखेंगे, और उनका ये जो सोच था कि मिलक के बड़ा काम करेंगे इस सोच की वज़े से ही आज हमारा जीवन बदला और आज हजारों लाखों लोगों का जीवन बदला तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं सरकावी और बहुत जोड़दार तालिया चाहता हूं योगेजी के लिए बजाई है उसके निरने लिया वह सारे लोगों ने प्रोडेक्ट परिचेज किया लेकिन कुछ लोग थे जिन्होंने एक बड़ा डिसीजन लिया जिन्होंने बड़ा निरने लिया जिन्होंने लंबा साथ चलने का मेरे साथ डिसीजन लिया वो हमारे सभी डायमन लीडर और हमारी बहुत ब साथ हो धरती पे कोई भी वेक्ति कोई काम करे कोई यात्रा करे या नहीं करे मैं आपको बोलू कि आप जहां भी है वहां से उठकर के आप 500 किलोमेटर दूसरे सहर की यात्रा करने के लिए जाएं हो सकता है आपका मन करे नहीं करे लेकिन धरती पर है एक यात्रा है जो हर आदमी करना चाहेगा और जिसको रात को भी उठा करके एक वज़े पूचा जाएगा तो भी वो बोलेगा येस और वह सफलता की यात्रा हम सारे लोग है जो इस सक्सेस की यात्रा को करना चाहते हैं हम सारे लोग इस बिजिनिस में आई इसलिए हैं क्योंकि हम सफलता की यत्रा करना चाहते हैं हम उस जगे पहुचना चाहते हैं जह हमारे आज लीजेंट्स पहुचे हैं और लगातार हम उसी चीज में प्रियास कर रहे हैं लगातार हम उसी जगे उसी जगे पहुचने के लिए ह आज यदि किसी भी व्यक्ति से आप पूछोगे कि आप सफल होना चाहते हैं तो ये धरती का सबसे आसान सवाल है जिसका जवाब सब के पास मिलेगा और बोलेगा येस मैं सफल होना चाहता हूं मैं इस जर्नी को करना चाहता हूं हर लीडर हर व्यक्ति इस यात्रा को करना चा आधन नहीं मिलता हम सब बड़े लखी है कि सेफ सोप की रूप में इस यात्रा को अंजाम देने के लिए हम सब को एक प्लेट फॉरम भी मिला हुआ है और हम सारे लोग उस यात्रा को करने के लिए तैयार भी है मैनत भी कर रहे हैं पैस उस यात्रा को पूरा करने के लिए हमे है इधर उधर होता है लेकिन हमें इस यात्रा को बढ़ा करना है क्योंकि इस बिजनिस में जब मैं आया था तो मैंने एक का एक्जम्पल देने चाहिए इस यात्रा को हम सब को मिल करके इतना बड़ा करना है तो सातियों आपने जर्णी की सुरुवात कर दिये लगातार यूनिवर्सल क्राउन एंबेस्टर बनने तक डायमन बनने तक आपका जो भी एक बड़ा ड्रीम है तब तक हमें ना रुखना है ना ठहरना है हमें लगातार इसमें आगे बढ़ते रहना है जैसा कि आज से तेरा साल पहले जब मेरी स्टार्टिंग हुई जर्णी तो उस समय के मैं यह पिक्चर आपको दिखा रहा हूं एक अंजान आदमी के माद्यम सी बिजनिस मुझे मिला और ऐसा कोई मेरा बहुत सा एक ड्रिम लेकर के कि मुझे पैसे कमाना है और मैं यह चाहता था सुरू से क्योंकि मैं एक ऐसे परिवार से बिलोंग करता था जहां पे बड़ी तंगी देखी मैंने बहुत कम पैसों के लिए बहुत मारा मारी देखी कोले जाने के लिए मुझे 20 रुपे सिर्फ डौट मैं अपनी पोकेट मनी अपने दुआरा कमाऊं मेरे मैं अपनी महनत से पोकेट मनी लूँ मैं घर से मांगू नहीं मैं वैसी सोच के साथ हमेशा तया मतलब आगे बढ़ रहा था कि मैं पढ़ाई भी करूंगा तो कोई नों कोई पॉर पार टाइम काम करूंगा लेकिन अच जानक एक अंजान आदमी के मादम से प्लान देखने का मौका मिल गया और मैंने इसकाम को शुरुआत कर दी और उस समय मेरे पास कुछ नहीं था सिर्फ एक छोटी सी सोच थी एक इच्छा सकती थी जिसके ओ लेकर कि मैं इस बेनिस में आगे बढ़ गया ना मेरे को में बहुत बड़ा कोई reputation हुआ करता था ना मेरा family कोई support था ना मेरा कोई रिष्टेदारों से कोई support था ना मेरे दोस्तों ने कोई यह मेरे को motivate किया प्यार यह बहुत अच्छा काम देख लिया है आपने आप चालू करी हम आपका साथ जरूर देंगे ऐसा किसी ने कुछ न मान था respect था सिर्फ एक hope trust confidence था कि मैं इसमें कर जाओंगा और एतना बड़ा कर जाओंगा यह पहले दिन नहीं था लेकिन इतना था कि मैं pocket money के लिए इस काम को चालू करता हूं तो मेरा जीवन यहां से कुछ ना कुछ मैं अपने दम पर आगे बढ़ लूँगा अपनी पढ कमाया हुए पैसे से चला सकता हूं और यकीन मानिये सातियों मैंने इस business से पहले कोई भी दूसरे काम से आज तक मैंने कोई फोरम नहीं बढ़ा मैंने कभी कोई भी किसी भी जगह से एक रूपिया कमाया नहीं जो भी कुछ आज मेरे जीवन में बदलावाया है एक रूपि इनने बोला कि यहांसे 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 follow किया जाए इस पे काम किया जाए तो ये पूरे भी होते हैं ये सर्फ बाते सुनते थे अपने mentors अपने applying की तरफ से लेकिन हमने एक चीज थी हमारे अंदर वो ये था कि हमने उसको फित करके ब्लाइनली फित करके उस पे हमने follow करना चालू कर दिया उन बातों को हमने मानना च चालू किया तो दीरे दीरे ये सारे सपने पूरे होते चले गए हमारे एक एक चीज का ड्रिम बना करके ये सारे ड्रिम लैप्टोप, Macbook ये सब चीजे आती चली गई जैसा कि आप लोग जानते हैं ये पहली कार इस बिजनिस से आई से बीट पोने पाच लाग की बाइस सा पीजिनिस से और लोगों को भरोसा हुआ किया रहां यहां से कुछ किया जा सकता है और आगे बढ़ा टीम बड़ी, इनकम बड़ी, दूसरी कार्श योड़ी जार इस बिजनिस से लिए, फिर और आगे बढ़ते चले गए, और इनकम बढ़ती चली गई, तीसरी कार, कभी सोचा नहीं करता था जब इस में आया था क्योंकि यह जब अमकार आई वे पर चलती देखते थे तो लगता था कि इनके साथ एक सेलफी हो जाए लेकिन इस बिजनिस से यह अपना भी पूरा हुआ यह BMW लेने का सोभाग्य इस बिजनिस ने मुझे दिया और मेरे जीवन में यह ऐसा बड़ा अचीवमेंट एड़ हुआ जिससे बड़े बड़े लोग बड़े बड़े जो मुझे सलह देते थे मेरी परिवार में मैं सबसे चोटा था वो लोग जिनको और तेजी से और बड़ जीत करके और बहुत जगे जाने का मुझे मिला पैरे शुट जैरलेंड इस्पेन बड़े बड़े यूरूपन कंट्री जहां पे एक आदमी का हमारे जैसे नॉर्मल आम आदमी का वीजा तक नहीं लग सकता लेकिन हमारी कंपनी की ताकत है यह हमारी कंपनी का आज रेपू कोई इस जीवन में कोई भी किसी भी तरह का खुबसूरत पन नहीं था कोई भी किसी भी तरह का लगजिरी पन नहीं था लेकिन यह सारी चीजें इस बिजनिस से होती चली और यह सब चीजें एड हो गया अभी लेटेस्ट वियत नाम गुम किया यह वियत नाम के कुछ पिक सुका हूं खुद का मकान फ्लेट लेने का मौका मिला एक करोड रुपे। िंटेडियर स्वारी चीज़ां पर आगे मेरे परिवार रेता है यह सब बहुत ही लक्जरी फ्लेट एल बहुत ही लक्जरी जगह में रहने का वरना कभी अमारा ड्रिम नहीं सारे चीजे लगाता रहती हाँ चेक में अपने हितने के recognize होने का और सम्मान लेने का stage पे मोगा मिला और इस कलम में entry करने का मोगा और सुभागे इस company ने मुझे दिया ये सम्मान मिला ये सारी चीजे एक zero से ये सारी चीजे हासिल जो मैं बता रहा था आपको कि total इस business की वज़े से possible हो पाया है और मैं आपको इस विश्वास दिलाता तो उसके पीछे एक काम हम सब को करना पड़ता है जो पहले दिन मुझे समझाया था मेरे great mentor ने और ये साज हमें भी समझने की ज़र्रत है ये work actual में individual शुरू करके individual खतम करने का नहीं है यदि हम individual अकेले इस business में आ जरूर सकते हैं लेकिन अकेले इस business में कभी भी हम अंजा मेरा इस business में बड़े-बड़े बहुत dream है हजारों लोगों को diamond बनाने का dream है मैं मैं इस business में बहुत बड़े मकसद के साथ अभी चल रहा हूँ क्योंकि अभी तो हम जवान है अभी तो हमने काम करना सीखा है अभी तो हमने अंगणाई ली यह बहुत बड़ी पारी खेलना बाकी है और जब हमारे ग्रेट मेंटर आज इतने जोस जुनून के साथ आज लगातार 24 गंटे डेडिकेशन के साथ काम कर रहे हैं तो अभी तो हमारी सुरुआत है तो हमें अभी बहुत कुछ करना है लेकिन मैं आपको यह बताना चाह रहा था कि इस काम को अंजाम देने के के लिए हमें काम करने की जरॉत होती है जिसको बोलते हैं टीम बनाना ये साथ हमारे दो लोग और पचाज अगले एक साल के अंदर-अंदर हमारे पास हजारों लोग का कारवा होना चाहिए है इस मकसद और इस ड्रिम के साथ जब हम आगे बढ़ेंगे तब ही हम इन अच्यूमेंट पर पहुंचेंगे हम यदि टीम बनाने पर दान दे देते हैं फास्ट टीम बनाने पर दान करें और टीम बनाने के लिए हमें यह कुछ चीज है जिन पर हमें फोकस करना होता है जिनको लगा कर हम सुनते हैं हमें लिस्ट को बड़े से बड़ा बनाना होता है लिस्ट बड़ा बनाना होता है और टीम में हर जोईन होने वाले का लिस्ट बनवाना पड़ता है क्योंकि लिस्ट हमें शुरुवात करनी परती है, कुछ लोगों के साथ वो लिस्ट बिल्ड करनी होती है, दूसरा काम हमें वो जो लिस्ट बनाते हैं उस पे हमें लोगों को इन्विटेशन करना होता है, हमें लोगों के साथ चर्चा करनी होती है, हमें लोगों के साथ इस प्लान को बारे में चर्चाय करनी होती है, हमें उनको invite करना होता है, जहां भी हम उनको इस plan को दिखाना चाहते हैं, जहां भी हम safe soap की detail समझाना चाहते हैं, इस plan की, वहां के लिए हमें उनको invite करना होता है, यह दूसरा बड़ा basic है, तीसरा है, जब उनको invite करते हैं, हम उनसे समय लेते ह तो हमें उनको प्लान भी दिखाना होता है, हमें उनको प्लान भी दिखाना होता है, और जब हम प्लान दिखाते हैं, तभी हमारी टीम के रियेट होती है, तभी हमारी टीम बनती है, और टीम बनाने के ये तीम सबसे बड़े बेसिक है, और चोता सबसे बड़ा बेसिक है, हर दिखाए हुए का हमें follow up करना होता है हमें उनको समझाना होता है हमें उनको बताना होता है तो यह चार बेसिक हैं जिन से हमारी टीम बनती है इनी चार बेसिक से हमारी दसलों की टीम बनती है और इनी चार बेसिक से हमारी तस हजार की टीम बनती है इनी चार बेसिक को करने से ह जारों लाखों करोडों की टीम बनाने में इन चार चीजों का बड़ा योगदान होता है तो हमने ये बड़ी से बड़ी लिस्ट बनाने पर और बनवाने पर जादा जादा इनिविटेशन करने पर करवाने पर जादा से जादा प्लान करने पर करवाने पर और जादा से करने की जरूरत होती है तब हमारी बड़ी टीम क्रियेट होती है अब जब हम टीम क्रियेट करते हैं तो हमें एक चीज की जरूरत होती है जो लास्ट प्वैंट मैंने बताया फोलॉप करने की अब फोलॉप जब करते हैं तो आज का जो टोपिक है उस पर मैं पहुंशता हूं जब हम follow करने जाते हैं, team बनाने की बात आती है, किसी की joining लेने की बात आती है, तो हमें बहुत सारे सवालों का सामना करना पड़ता है, बहुत सारे सवालों का जवाब देने पड़ते हैं हमें, और आज का topic भी यही है, कि जब हम joining करते हैं, तो हमें बहुत सारे सवाल हैं, ज यदि इस बिजनिस में हम बड़ी टीम बनाना चाहते हैं यदि हम इस बिजनिस में लोगों को लाना चाहते हैं तो लोग सवाल करते हैं कुछ लोग में इस पूसते हैं लग सर इतना बड़िया बिजनिस है और इतना बड़िया काम है तो लोग सवाल क्यों करते हैं तो मैं एक चीज का सामना करना ही पढ़ेगा जिसको बोलते हैं सवाल और वो सवाल आएंगे इस से हमें गबराना नहीं हमें उन सवालों का जवाब लेने के लिए अपने senior का support लेना है, अपने आपको prepare करना है, दो ही तरीक है, या तो हम अपने आपको तयार करें, या हम अपने senior, अपने senior leaders का support और साथ उसमें लें, क्यों आते हैं सवाल, दुनिया के किसी भी profession में जब हम होते हैं, तो हमें सवाल का सामना करना ही पड़ता है, और हमें सवाल इसलि सवाल की हम कुद नहीं खरीदें, तो ऐसा कैसे हो सकता है, यह सब हमारे उपर बहुत सारी जगें, जहां हमने बहुत सारे लोगों से सवाल की है, हरीदने से पहले, उन सब का स्राहप है, कि हमें इस बिज्णिस में टीम बनाने के लिए, समान बेचने के लिए हमें भी उन सवालों के सामना करना पड़ेगा जो हम करते हैं यदि कोई सब्जी बेचता है तो उसको भी सवालों के जवाब देने पड़ते हैं उसके सामने भी सवाल कड़े होते हैं यह ऐसी क्यों है यह इतने की क्यों है वो दूसरा वाला तो इतने की दे रहा है आप इतने की क्यों दे रहे हो सबजी मंडी में तो इतने का मिल रहा है आप इतना मेंगा क्यों दे रहे हो ऐसे बहुत सारे सवाल है जिनका सामना करना पड़ता है यहीं कोई फ्रिज टीवी खरीत बेजता है तो उसको भी सवालों का सामना करना पड़ता है उसको कंट करना तो आद्मी को सवाल करने की एक परसनल्टी करने को सवाल करने और बेचने वाले को सवाल फेस करना पड़ेगा यदि को तो इसको भी सवालों का सामना करना Πड़ता है हमारी बेंजी लोग जाती है, सो रूम में, तो 50 साड़ी डलवाने के बाद एक साड़ी खरीड़ी है, पता निक्या क्या चयक होता है, तब वो जाके एक साड़ी भेज पाता है, यदि कोई बाईक और ऐकार बेशता है, तो उसको सवालों का समना करना पड़ता है, उसको बहुत सारे compare करने पड़ते हैं, बहुत सारी चीजे उसको सवालों का जवाब देना पड़ता है, कितनी mileage है, कितने का engine है, कितनी इसकी मजबूती है, safety क्या है, airbags कितने हैं, यह सारे बहुत सारे सवाल है, जिनको सवालों के जवाब देने पड़ते हैं और तो ओर छोड़ो हम एक इनसान जब अपने आपको बेचता है बेचने का मतलब जब अपनी काबियत और quality को market में बेचता है नोकरी के लिए किसी को सामने जब अपने resume को रखता है और उसके सामने भी जब उसको बुलाया जाता है किसी भी कमी ओई नहीं सकती उसको भी जब अपने आपको किसी जगे नोकरी में ले जाना पड़ता है अपने आपको बेचना पड़ता है तो खुद को बेचने के लिए भी कई सवालों के जवाब देने पड़ते हैं तब आप 20,000, 30,000, 50,000, 1,000, 2,000,00 में बिखते हैं तब अपने जब हमारे पास आएं तो हमारे पास दो यह उपसन है जब हमारे पास सवाल सामने एक नए आशोशेट जब करता है तो हमारे पास दो यह उपसन होते हैं सुने और डर जाएं और भाग खड़े हो और दूसरा है खुद को जवाब देने के लाइक तयार करें और सवालों का भाग खड़ा होता है डर जाता है और यही डर यह भाग खड़ा होना इसकी यात्राँ को अधुरा रख देता है वह जाता भूल जाता इस बात को कि जब आपने सवाल किये थे, सामने वाले ने जवाब दिये थे, तब आप उनकी टीम का हिस्सा बने थे, आज आपकी टीम का हिस्सा कोई बनना चाहे, आप किसी को अपनी टीम का हिस्सा बनना चाहते हैं, तो आपको भी उन सवालों का जवाब देना पड़ेगा, तो हमें ड पहले कुछ सवालों के गेरे से हमें बहारानापड़ेगा हमें उस लिवल पे अपने आपको तयार करना पड़ेगा जैसे की अच्छा ट्रेस कोड हमारा होना चाहिए हमें सबसे पहले अपने इंदर बदलाव करने की ज़ुर्णा थे क्यूंकि कुद्छ तो सवाल सामने वाल एक दोंगे लेकिन उसके 10 सवाल, 15 सवाल, नोंसेंस सवाल और सवालों की शंख्या जादा नहीं होगी, यदि हमारा अच्छा ड्रेश्ट कोड होगा, तो सामने वाला हमें देख करके बहुत सारे जवाब अपने आप उसको मिल जाएंगे, हमारे पास टूल्स होने चाहिए, जिन टूल्स का इस्तमाल करके बहुत सारे सवालों के जवाब दिये जा सकते हैं, प्लान के यदि 48 गंटे में हम सवालों का जवाब देने के लिए तैयार हो जाएं, तो उसके बहुत कम सवाल होते हैं उस समय तक, लेकिन जितना हम ज़्यादा प्लान के बाद समय देते हैं तो उतने ही सवाल उसके बढ़ते हुए चले जाते हैं क्योंकि वो सलाल लेता है अपने सक्री अप्लाइन को साथ ले जाए तो सवालों के जवाब देने में हमें आसानी होगी अप्लाइन के साथ जब हम रहें तो हम कम बोलें अप्लाइन का परीचे धमदारी के साथ जब यदि हम एडिफिकेशन कराते हैं तो सामने वाले के बहुत सारे सवालों को हम खतम कर सकते हैं अप्लाइन के अच्यूमेंट और अप्लाइन का एडिफिकेशन कराने से Notes लेते रहें कि किस सवाल का Appline किस तरह से जवाब देता है अपनी Appline को देखें कि किस तरह रहे अपना काम करके कैसे जवाब देता है, किसी भी संदेको दूर करके उस Prospect को सही निरने तक कैसे पहुचा रहा ह authentique उस अनभाव को आप लें, उस experience को आप लें कि किस तरह से हमारा apply इसको अंजाम दे रहा है और मिल करके आप सवालों के जवाब दे ना कि फोन पे जवाब दे एक बड़ी गलती करते हैं कि हम पोनों पे जवाब देना चालू कर देते हैं और फोनों पे सही सवाल आते ही नहीं है एक चलमें फोलों पे हर लीडर हर नया आदमी बचने का परियास करता है तो हमें क्या करना है कि मिलकर के सवालों के जवाब देने हैं तीन की हैं जिनका ओल्वेज हमें ध्यान रखना है एक confidence एक इसमाइल एंड जोस तीनों चीज यद कोई सवाल करें तो उसको जोस में रह करके जवाब देते हैं मतलब हमारा जो excitement जो है down नहीं होना चाहिए वो सारे लोग सामने वाले से सवाल करते हैं तो सबसे पहले खुद हतास और निरास हो जाते हैं कि अच्छा जर ऐसे भी हो सकता है का मतलब सामने वाले से जवाब मां को हमेशा ध्यान रखनी है जब भी आप सवालों के गेरे में आते हैं सवालों का सामना करते हैं तो हमेशा confidence में रहे हमेशा आख से आख मिला करके रहे smiling always आपके face पे रहे जोस में रहे करके आप बात करें और इन सब चीजों का ध्यान रखेंगे तो सबसे पहले हम अपने आपको अपने उपर जो सवाल है उनसे हम अपने आपको बाहर कर पाते हैं सवाल जो अपने आपसे हमसे लगातार जो पूछे जाते हैं हमसे जो दो सवाल है जो हमेशा पूछे जाते हैं और वो हमें खुद भी पूछना है हमेशा तब हम अच्छे से सामने वाले को जवाब दे पाएंगे वो यह है कि अपने ये बिजनिस शुरू क्यों किया और आप करके first introduction जब आप करते हैं तो आप उस introduction में ये दोनों सवालों का जवाब देते हैं तो बहुत सारे सवाल indirectly आप उनके clear कर सकते हैं जब आप अपना इस business का vision बताते हैं कि ये business सर कितना powerful है मैंने भी सर आपी की तरह प्लान देखा था और उसके बाद ये business मैंने इसलिए चालू किया इसलिए चालू किया इसका vision देखा इसमें इतने सारे लोगों को grow करता हुआ देखा ये business इतना पवित्र business है इसमें हम कर क्या रहे हैं तो ये सारी चीज़े जब उसके साथ share कर देता है तो बहुत सारे सवालों के जवाब तो हम उनको plan के बाद या अपने introduction में हम clear कर स कि जी आज हमारे पास हैं शोपिंग धरती पे हरादमी करता है तो मैंने सोचा कि जब हरादमी शोपिंग कहीं ना कहीं से फिलिप का डेमा जो नर्जगे से करता है तो हमारे यहां से कर लेगा तो उसको एक opportunity मिल जाई तो इस तरह से जब इन दो सवालों का जवाब जो ज़ के लिए हो जाते हैं सवाल जवाब एक नियम है एक नियम है सवाल जवाब का कि या तो हम दे उसके जवालों के जवाब या फिर इक और से लेगा जब कोई व्यक्ति प्लान देख लेता है तो उसके सवाल दिमाग में आला लाजमी है क्योंकि इतना हमारा प्लान जबरदस् कि इतना पावर्फुल दो लाग सब्ते चार लाग सब्ते का बिजनी से तो अपने आप से सवाल तो कर लेगा लेकिन जवाब वो खुद सही नहीं दे पाएगा और किसी तीसरे से पूछेगा तो वो भी नहीं दे पाएगा तो हमें क्या करना है कि हमें उसके सवालों का जवा समय पे जा करके हमें खुद को देना है। और उसकी असली नस्थ और असली प्रोब्लम्स को समझ करके उसको उसी प्रोब्लम का हम जवाब दें, उसी समझे का हम उसको, उसी सवाल का हम जवाब दें, जो उसका जैन्वन उसको सवाल है, जो उसको इस मिर्श में आने से रोक रहा है, वो कब होगा, जब हम उसको सुनें कोमन रेपो थर्ड पार्टी वीडियो इनका ज़्यादा ले सवाल में कोई भी हो सवाल करता है तो उसमें हम थर्ड पार्टी का ज़्यादा योगदान रहें वीडियो का ज़्यादा योगदान रहें थर्ड पार्टी का ज़्यादा योगदान लें जैसे किशी व्यक्ति का क सभी देखुन सर इसने कर लिए आप क्यों नहीं कर सकते शार служえば इस सवालों के जवाब देवरеро क्या होता है कि एक के सवालों के जवाब देने के बाद आपको तो दुबारा या तो वो मोका ही नहीं देता, अपनी जैसे वाइफ है तो अपने हैस्बेंड को मिलवाने का, या हैस्बेंड है तो अपनी वाइफ से मिलवाने का, या भाई है तो लड़का है तो अपने पिताजी से मिलवाने का, यदि हम साथ ही बठा लेते हैं तो एक साथ ही जवाब देंगे तो उससे हमारे ज़्यादा रिजल्ट आने के चांसेश होंगे विवाद नहीं करना जवाम सवाल जवाब करें तो वहाँ पर विवाद नहीं होना चाहिए बीच में नहीं बोलना सामने वाला बोल रहा होता है तो एग्रिशिव हो जाते हैं कई बर हम बोल सुछी नहीं होना कैसा भी जवाब देता रहे हो कैसा भी सवाल करता रहे हो और लास्ट में रिजल्ट और अंतिम पड़ाव कुछ भी हो लेकिन एक्जिट रोयल होनी चाहिए आपकी हमें परेशान हो करके निकलना नहीं उसका एक रस्ता है जो आपको खोल करके निकल पकड़िये आप जरूर मेरे से मुलाकात करना तो इस तरह से जब सवाल जबाब हो फॉलॉप के बाद तो उसमें हमें इन सब चीजों का जरूर ध्यान देना है क्योंकि हम सवाल जबाब के दोरान बहुत सारी चीजें हैं जिनका हम ध्यान नहीं रखते हैं फिर हम चाहिए कि आप सवाल के जवाब सही नहीं दे पाते लेकिन उसके बाद भी आपके साथ व्यक्ति जोईन हो जाता है क्योंकि आपकी परसनल्टी आपका लोगवार आपका मुस्कराना आपका उत्सा ये सब चीजे मैटर करती हैं हाना सामने वाले को अच्छे से आपने सुना ये सब च ये नियम है इस नियम को दिशान रखते हैं तो किसी भी व्यक्ति से वाद विवाद होने का और किसी भी व्यक्ति का इगो हर्ट होने का चांस से जीरो हो जाता है feel felt found ये क्या नियम है क्या बोलता है ये नियम कि जब भी कोई विक्ति सवाल करे तो उस सवाल में उसको उसकी सहमती जताई है आप कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं feel का मतलब तो उसको इस बात से खुशी होगी कि मैंने सही बोला है दूसरा होता है felt मेरा भी यही मानना था फिर उसमें आप अपने आपको सामिल कर लीजिए उसको और ज़्यादा खुशी होगी इनवोल कर लीजिए कि मेरा भी यही मानना था और तीसरा आता है found लेकिन असली जवाब जाएगा उसके पस लेकिन जब मैंने जाना तो ऐसा नहीं ऐसा था जवाब भी दे दिया आपने उसकी ऐसमिती भी नहीं हुई उसको दुख भी नहीं हुआ आपने आपको भी नुवोल कर लिया उसका एकदम इगो भी हट नहीं हुआ उसका होसला भी बड़ा और आपने जवाब का जवाब भी दे दिया ये नियम हमेशा हम सब को याद रखना है किसी भी सवाल का जवाब देने से पहले फील फैल फाउंड इस नियम को जब हम ध्यान रखते हैं तो किसी भी व्यक्ति से विवाद विवाद होने का relation खराब होने का हमारा कोई chances बनता ही नहीं अब कुछ सवाल है जो कि आज कल वैसे बहुत कम आते हैं क्योंकि आज हमारा इतना powerful और आज हमारी company इस level पर है आज इतने बड़े-बड़े achievers हैं आज हमारे साथ और आज safe shop ने अपने आपको इस जगे पर ले जा करके इस्ताफित किया है कि बहुत सारे सवाल आज लोगों के खतम है जो safe shop के बारे में जानते हैं लेकिन फिर भी कुछ सवाल है जो आते हैं joining के समय उनका जवाब हम को देना पड़ता है सामना हम सबको करना पड़ता है यह कुछ सवाल है जिनका हमें सामना करना पड़ता है पेरे पास मेरे पास ऐसे काम के लिए समय नहीं है मैं बेच नहीं सकता मैं पैसे नहीं मांग सकता मैं जुड़ तो जाओंगा लेकिन क्या गारेंटे की नेटवर्क में लोग काम करेंगे अगर कंपनी भाग गई तो ऐसे बहुत सारे सवाल है यह सवाल का जिनका सामना हमें करना पड़ता है और इन सवालों यह सवाल कम आए इसके पीछे मैंने आपको बता दिया है कि आपको confidence में रहना है हमें सामने वाले के साथ first introduction आपका confidence के साथ होना चाहिए और जब यह सवाल आते हैं तो इनके जवाब देने से पहले हमें उस नियम का जरूर पालन करना है जैसे ही किसी वक्त सबस्ता था क्योंकि मैं भी बहुत बिजी था लेकिन जब मैंने इस बिजनिस में देखा और मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों के बारे में सुना उन बहुत सारे लोगों के बारे में देखा जो 18-18 गंटे 16-16 गंटे की आर्मी में अलग अलग जगे पर बहुत जगे जिनकी 24 24 गंटे की बीचारों की डूटी रहती है, उसके बावजूद उन्होंने इस बिजनिस में एक बड़ा किरतिमा निस्단ाफित कर रखायाई, सर उसके बावजूद उन्होंने इस बिजनिस में बड़ी बड़ी कार, लगजरी कार तक अचिह एक रखिये, सर तो वो लोग जब कर सकते हैं तो मेरा ऐसा मानना है कि सर आप भी कर सकते हैं दूसरा कि सर समय 24 गंटे ही आपके पास है 24 गंटे ही प्रदानमंतरी के पास है 24 गंटे ही एक भूऱ बड़े सफल व्यक्ति जो इस बिजनीस में उसके पास है बात ये नहीं है कि समय काम करने के लिए इस काम के लिए नहीं है बात यह है कि थोड़ा सा समय का अभी तक आपका management नहीं है आपन दोनों भाई बैट करके मैं आपका समय का management बनवाता हूँ सर आप जरूर इस business के लिए यदि हमने अपने समय को manage कर लिया तो इस business के लिए भी आप समय निकाल सकते हैं चोता इस business को मैं आपको कोई एक time duration में करने की जरूरत नहीं होती है कि आपको 8-5 की duty देनी है आप सुबह फिरिये सुबह करिये दुपहर में फिरिये दुपहर में करिये शाम को फिरिये रात को फिरिये रात को करिये जब भी आप समय निकालें वो कर सकते हैं सबसे बड़ उस समय देने से आपको output क्या मिल रहा है जो input आप आज डाल रहे है उससे output क्या मिल रहा है आज आप 16 गंटे दे करके आप 50,000, 40,000, 30,000 का input निकाल पा रहे हैं जो भी है आप जानते हैं लेकिन इस business में आप 6 गंटे दे करके लोग 2,7,8,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6, निकाल रहे हैं लाको रुपे का input निकाल रहे हैं विदेश यात्रा का input निकाल रहे हैं तो हम input क्या दे रहे हैं output क्या निकाल रहे हैं ये matter करता है आप जिस काम को आप कर रहे हैं उसमें अगले 30 साल यदि इसी pattern के साथ आपने इतना ही समय डाला तो आपको वही मिलने वाल बड़ा समय एक दिन आपको कमाने का मोखा मिलेगा और यह समय नहीं आने की प्रोब्लम भी यहीं से आपकी खतम हो सकती है क्योंकि आज हमारे साथ सिरी नर्शीगरिवाल जी हमारे ग्रेट मेंटर हैं जिनके पास आर्मी में रहते हुए 24 गंटे की डूटी हुआ करती थी ले दवाब दे सकते हैं। दूसरा में बैच नहीं सकता। मेरे पहसे change कि आप इस विजनीष में नहीं होंगे तब भी आप कुछ ना कुछ किसी चल now किसी जगे पर आप कही ना कहीं कुछ ना कुछ बिच रहे होंगे। आप कुछ भी नहीं बेच आज हम अपने आप कही नोकरी हम कर रहे हैं, हम खुद को बेच रहे हैं, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं जाकर के कुछ ना कुछ आज हम प्रमोट जरूर कर रहे हैं मार्केट में, ये बिजनिस बेचने का नहीं है, ये बिजनिस प्रमोट करने का बिजनिस है, ये बिजनिस ये ये किसी के घर में खुसिया पहुचाने का बिजनिस है, ये बिजनिस जो है सामने वाले के सपने बना करके उनको पूरा करवने का बिजनिस है, ये किसी चीज़ को बेचने का बिजनिस नहीं है, बेचने का बिजनिस क्या होता है, कि आप जब कोई भी पैसा लगा करके सामान और उसके लिए एक specific जगे तै करते हैं या आप door to door जाते हैं और सामान ले करके जाते हैं और बोलते हैं कि हमारा ये सामान लेजिए इसको बेचना बोलते हैं हमारा काम प्रमोट करने का है ना आपको समीन सामान खरीदना होता है ना आपको सोरूम खरीदना होता है ना सामान क लेकर के चलना होता है आपको एक opportunity है यह एक platform है जिसको promote करना होता है सामने वाला खुद जाकर के website से purchase करता है तो बिल्कुल different है तो आपको इस तरह से इस सवाल का जबाब आप दे सकते हैं और सामने वालों के सवाल से satisfied कर सकते हैं मैं पैसे नहीं मांग सकता बिल्कुल नहीं म जगाने हमें सामने वाले व्यक्ति का वाई clear करना है हमें सामने वाले व्यक्ति को यहां से मिल क्या सकता है वो बताना है सामने वाले व्यक्ति अपने आप purchase कर लेगा रस्ता अपने आप दून लेगा जब सामने वाले व्यक्ति को यह पता चल जाता है कि मुझे वहां जाने से यह हासिल होगा जब उसका यह clear हो जाता है तो आदमी यात्रा दूरी तो खुद तै करी लेता है ना तो सामने वाले व्यक्ति से हमें opportunity के बारे में बात करनी है सामने वाले व्यक्ति को हमें इस business से मिल क्या सकता है उसके क्या क्या dream पूरे किये जा सकते है इसके बारे में हमें बात करनी है और उसके बाद हम उस व्यक्ति को इस business में entry करने के लिए हम उसको यह जरिया बता सकते है कि सार आप इस website पे जाके product purchase करके आप यहां से इस business की शुरुआत कर सकते हैं पैसे मांगने का यह business है यह यह opportunity देने का सामने वाले के dream को कूरा करवाने का यह business है तीसरा चोथा मैं जूड़ तो जाऊं लेकिन इसकी क्या guarantee है कि मैं network में मेरे network में लोग जुड़ेंगे या काम करेंगे वैसे तो सर देखिए नूग guarantee किसी चीज की होती नहीं है लेकिन मैं इतना बता सकता हूं कि यह विश्वास सिरी नर्शीगरेवाल साब ने किया था आज उनकी इतने की टीम है यह विश्वास योगे श्यादव जी ने किया था आज उनकी लाखों की टीम है देविस सर्माजी ने किया था उनकी लाखों की टी पहले दिन उनको भी हो सकता है ये बात का भरोसा नहीं होगा लेकिन जब उन्होंने इस काम को चालू किया तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या उनकी टीम बनी के नहीं बनी तो आप भी जब चालू करेंगे तो क्या धर्ती पे आपके हिस्से के लोग भी बचे एक नहीं बचे जो आपके साथ काम करेंगे लेकिन आएंगे किसके साथ जो खुद जोईन करके काम करना चालू करेगा भगवान ने धर्ती पे हर आदमी का हिस्सा दे रखा है बसरत उस से वो लेने के लिए हम आगे बढ़े हम शुरुवात करें हमारे साथ लोग ओटोमेटिक जोईन करना चालू कर देंगे दूसरी चीज हमारे एक सिस्टम बना हुआ है आपको लोगों को जोईन शुरुवात में करवाना ही नहीं हमारे एक सिस्टम है कि आप संडे के प्लान में लेकर क्या आई है आप हमारा सयोग लीजिए सुरुवात के जब आपकी सुरुवात में 10-20-50 की टीम बनेगी तो उसमें हम आपका सयोग करेंगे और आपका काम है लोगों को मुलाकात करवाना उनको समझाना और इस विजिस में लाने का जिम्मेद प्रवदारी हम लेते हैं उसमें आपके विश्वास की जरुरत पड़ेगी आपकी टीम बनेगे आपसे कमजोर कमजोर लोग ऐसे से लोग जो अंडे की रेडी लगाते थे पानी के पता से रेडी लगाते ते रफू करते थे ते दूद की डेरी चलाते थे कम पड़े लिग सब्सक्राइब सही कहा है सर अब मेरा भी यही मानना था फाले किया तो देखो मेरे विश्वास की टीम याज सो की टीम अगर canción बम नहीं किया तो यह सवाल आज कर ने के समझा हूगा पहले बहुत आता था क्योंकि अभी उसको लीगल्टी समझाईए, गैडलाइन में आ गई है, कानून बन गया है, ये सब चीजे हमारी कमपनी पूरा निती नियम के हिसाब से गोवर्मेंट की गैडलाइन के हिसाब से काम कर रही है, ये समझाईए, दूसरा एक बेसिक बात की भागती कौन सी कमपनी है, जा मनी शर्कुलेशन होता है, जा चिट फंड होता है, जा पैसे लगाए जाते हैं, पैसे लगा करके दो, तीन गुना, चार गुना करने की बात की जाती है, वहाँ पे कमपनी भागती है, यहाँ पे कोई भी व्यक्ति पैसे देता है, उसको उस एक platform मिल जाता है, काम करता है, तो ठीक नहीं करता है, तो उसको पैसे की value of money जरूर मिल जाती है, तो फिर company क्यों जाएगी, company पहले दिन भी सामान, पैसे का सामान दे रही थी, आज भी पैसे का सामान दे रही है, पैसे का सामान से उसको पहले भी profit हो रहा था, आज भी profit हो रह गाटेगी क्योंकि इसने अपने आपको थाभी तेङस घाने के लिए जैबुगतने के लिए और लों का जीवन बदलने के लिए ए में इस मार्केट में आये हैं तो इस तरह से आप उसको विश्वास दिला सकते हैं जीवन साती मना कर रहा है पिताजी मना कर रहा है उतपाद महेंगे हैं ये बिसिक से सवाल है और जीवन साती मना कर रहा है इसका जवाब मैं पहले भी दे चुका हूँ कि आप कपल में उसके सवालों का जवाब द दे जिए और फिर भी ऐसा नहीं होता तो उसको यह समझाईए कि जो भी काम हम इसमें करेंगे और जो भी कल को खुसी गिफ्ट दे पाते हैं वो गिफ्ट का साइज और गिफ्ट की जो वेलू है वो और ज्यादा हो उनकी MRP और ज्यादा हो आप उनको बड़े गिफ्ट दे पाएं आज जहां उनको आप गुमाना चाहते हैं वो भी यह चाहते हैं कि आप उनको बड़ी-बड़ी जगे विदेश जो खुशिया मिलेंगी वो खुशिया उनको भी मिलेंगी और एक दिन उनको प्राउड होगा ऐसा मेरे साथ भी था लेकिन जब हमने काम करना चालू किया और दीरे दीरे उनको फिर हमारे काम करने से उनको भी विजन मिला उनको भी खुशिया मिली तो उन्होंने ना कि मना कर ये सार आप आज से पहले कि पिताजी सिर्फ हमें बड़ा करने का काम करता है लेकिन बड़ा होने के बाद हमें किस दिसा में आगे बढ़ना है पिताजी की शिर्फ एडवाईज होती है decision as a mature हमारा खुद का होता है कितने काम आज तक हमने ऐसे किये हैं जो पिताजी से पूछ बहुत बार बहुत सारे लोग शिगरेट पीते हैं कभी पिताजी से पूछके नहीं पीते हैं। हम किसी भी पर्मानेंट एक इनकम में जाएं। लेकिन जब हमने उनको समझाया, उनके थोड़ा सा विप्रित जाकर के हमने अपना खुद का डिसिजन लिया, क्योंकि जीवन अपना है, उनका समय था उन्होंने जैसे भी जीवन को जीया, लेकिन अभी जीवन हमें जीवन जी डिमांड करेंगे कहीं गूमने फिरने की तो हमें करने, काज लाइप स्टाइल बदल रही है, उस लाइप स्टाइल के लिए बदलने के लिए पैसा चाहिए, उसको हमें पूरा करना है, पिता जी को नहीं करना, तो सर डिसिजन आप लीजिए, पिता जी ऑटोमेटिक जब आप कुछ करके दिखाएंगे तो आपके साथ automatic आ जाएंगे उत्पाद महेंगे बिल्कुल सही कह रहे हैं सरा मेरा भी यही मानना था नेकिन जब मैंने इन इन उत्पादों की quality को समझा इनकी अंदर जो quality है जो इनका इनके अंदर जो ingredient जो दिये गए हैं वो जब मैंने समझे यह कैसे तयार किये गए हैं जब मैंने उनको समझा तो मुझे पता चला कि सरी यह महेंगे नहीं है एक्च्वल में इनकी हमें knowledge नहीं है दूसरी सबसे बड़ी चीज कि कोन सा product महेंगा है कोन सा सस्ता है यह आप कब बोलेंगे जब आप किसी से compare करेंगे आज आप हमारे product को किसी भी चीज से आप Amazon पर जाके किसी भी जगे पर जाकर कि आप compare करके देखिए हमारे product आपको कताई महेंगे नहीं लगेंगे तीसरी चीज यह महेंगे नहीं है हमने आज तक इनका इस्तिमाल और यूज नहीं किया है इसलिए हमें महेंगे लग रहे हैं वरना इससे भी ब रुपी होगी क्या आज पचास पचास जार के सूट डिडड़ लाग के सूट है जो आज सेलिबरिटी लोग पहनते हैं बात यह नहीं है कि महेंगे बात यह कि आज तक हम हमें इनके बारे में पता नहीं हमने इनको यूज नहीं किया है इसलिए हम इनको महेंगा बता रहे ह ये महेंगे नहीं है सर सस्ते हैं दूसरी सबसे बड़ी बात कि सर एक सूट या एक प्रोडेक्ट आज से पहले मैंने खरीदा और इसको खरीदने के बाद आज मैंने पचास लाग रुपिया बीस लाग रुपिया दस लाग रुपिया या पचास जार रुपिया जितना भी आ कि आने वाले समय में करोड़ों रूपया कमाेंगे, तो ये आपको फिरिमें हो जाएगा, ये आपके लिए नाके बरावर हो जाएगा, आप इस बिजन्श में एक entry करने का ये product purchase करना एक जरीह है, आप इस business में आते हैं, कोई भी प्रोडेक्ट लेते हैं, तीन आदमी की जोईन करवाते हैं, आप थर्ड बुलशाई करने के बाद, आपका यहां पर 6,000 का चेक बन जाता है, हो गया सस्ता, ऐसे कई तरीके आप उसको प्रोडेक्ट को सस्ता करने के लिए समझा सकते हैं, और उसको कमपेर करके भी आप बता स क्योंकि आज compare wise भी आज हमारे प्रोडेक्ट बहुत रसते हैं उनको quality समझा करके उनके दिमाग से यह गलत फेमी दूर कर सकते हैं कि यदि थोड़ा कुछ महंगा भी है तो quality है एक दसला की कार आती है एक करोड़ी की कार आती है है कारी लेकिन किसका पैसा है quality का पैसा है जा सकते हैं मुझे पैसे की जौरत नहीं है आप बिल्कुल सही कह रहे हैं सब्सक्राइब मेरको भी ऐसा ही लगता था लेकिन जब मैंने जाना कि जिस काम को मैं कर रहा हूं उससे क्या मैं एक अच्छी कार ले सकता हूं जिस काम को कर रहा हूं कि उससे मैं अपने बच्चो हैं सब्सक्राइब के लुए जब मुझे पता चला तो मुझे लगा कि मुझे काम करना चाहिए भी काम कर रहे हैं आप कोई भी नोक्री कर रहे हैं आज उस नोक्री से आपको 30,000 रुपय मिल रहा है, सर, मान लेते हैं, एक example ले हो सकता है, आपको ज़्यादा मिल रहा हूऑ, मैं एक example ले रहा हूँ, 30,000 रुपय मिल रहा है, गल को उस नोकरी में आपका measurement है, 20,000 रुपय, तो आप क्या मना करेंगे, सामने वाड़े क्या बोलेगा बिल्कुल नहीं करूंगा माना तो अभी तो आप कह रहे थे मेरे को पैसे की जरुरत नहीं है इसका मतलब यह है कि सर आपको पैसे की जरुरत है लेकिन आप एक्स्ट्रा पेन नहीं लेना चाह रहे हैं आप सर पैसे धरती पर हर आदमी को जरु जिस हैसाब से घर में दस-दस भी ले आ रही है, हर आदमी कुछ एक्स्ट्रा करना चाहा है। लेकिन हमें पैसों की दो जरु रहा है, लेकिन हम एक्स्ट्रा बिना कुछ करें पैसा चाते हैं। यदि आप सोचके देखिए यदि आज आप 30,000 कमा रहे हैं अगले दो साल बाद आपके पास 2,00,000 रुपया सबता है तो आपके लिए आपके परिवार के लिए अच्छा होगा या खराब होगा बिल्कुल अच्छा होगा तो आप सरकरिए इसका मुखाईए मिल करके करते हैं कब-कब आपको जरुरत पड़ेगी हो सकता है आज नहीं हो जरुरत आपको ठेकिन आने वाले समय में आपको कहां का रिक्वार्मेंट होगी जब आपने बेटी की साधी करेंगे जब आपने बच्चे के लिए इंजिनिरिन के लिए 30,000 रुपया देना पड़ेगा उनको आ मार्केट में एक सरकील है मार्केट में लोग जानते हैं मार्केट में लोग मानते हैं यह काम उनीक है और प्रमोट करना यदि प्रतिष्टा का काम नहीं है तो फिर अमिता वच्चन गलत है फिर विराट कोईली गलत है फिर मेंदर सिंग दोनी गलत है यह सारे लोग क्या कर गीता, संपूर्ण हनुमान, डिनर सेट, स्मार्ट स्टार, लगेज, सूट, ये अच्छी चीजे, क्या आपकी प्रतिष्टा को सूट नहीं कर सकता, जब इतने बड़े आदमी को एक रूपिय का नवरतन शूट कर सकता है, तो सिरीमत भागवत गीता, संपूर्ण हनुमान, या आपकी प्रतिष्टा को सूट नहीं करेगा कैसर, ये बहुत ही पुन्य का काम है सर, और पुन्य के साथ-साथ पैसे भी आप यहां से कमा सकते हैं, मैं संतुष्ट हूँ, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं सर, मैं भी ऐसे ही मानता था अपने आपको कि ठीक है, मैं 20-30,000 की देखा, उनकी अच्छे लाइफ स्टाइल को बदलते हुए देखा, तो मुझे लगा कि मुझे भी कुछ करना चाहिए, और संतुष्ट हमें होना नीची है जीवन में कभी भी, क्योंकि मुझे ऐसा मानना है, कि सबसे ज़्यादा पैसे वाला आदमी मुके संबानी, आज भ रहते हैं, ठीक है, आपकी परसनल्टी है कि मैं संतुष्ट हूँ, लेकिन क्या लगता है, कि आपको आने वाले समय में अपने इस संतुष्टी का जवाब अपने बच्चों को देना पड़ेगा, अपने समाज को देना पड़ेगा, अपने रिष्तेदारों को देना पड़ नहीं आया लेकिन अब आपकी मजगूरी नहीं है अब आप उस संतुष्टी से बाहर निकलिए आपके पास महा समुंदर है सेवसोप के रुप में और आप यहां से जाकर कि अपने सभी सपनों को पूरा करिए रिष्टेदारों में कोई ऐसा फल हुआता सर वो ऐसा फल हो गय काम नहीं है जहां पर लोग ऐसा फल नहीं होते हैं कितने लोग एंजिनेरिंग की तैयारी करते हैं क्या सब बन जाते हैं कितने लोग दोड लगाते हैं क्या सब फोजी बन जाते हैं हर जगे लोग ऐसा फल होते हैं कितने लोग क्रिकेटर बनने की प्लानिंग बनाते हैं में आपको ऐस फल लोग नहीं गिना सकता हूं मैं आपको सफल लोग बना बता सकता हूं और हर प्रोफाइल और हर प्रोफिशन का आदमी सफल हुआ है यह मैं आपको समझा सकता हूं आप उसको सफल लोग बताईए वह सफल लोग बताएगा आप उनको सफल लोग बताईए आप उनका इंडिरेक्षन सफल लोगों से करवाईए और एक चीज और बताईए उनको कि सर आपके घर में छोटा बच्चा है बोला हाँ है आप उसको स्कूल भेजते हैं बोला हाँ भेजता हूं आप उसको क्या कहके भेजते हैं आपको फर्स्ट बेंच में बैठना है या बेक बेंचर बन बतल लास्ट में बैठना है जाकर कि बोला मैं तो यह बोलता हूं सबसे आगे बैठना है बेलकूल पूबа बच्छों को जब आप सफल लोगों से गमपेर कर वाते हैं सफल लोगों को जैसा बनना चाहते हैं तो फिर आप ऐस पने आपको जी ऊपने पना करके दखाइए और जब एेक पेड उपको थिकता है तो हजारों सकते हैं हमारे यहां तो हजारों पेड़ उग चुके हैं आप भी उस टापू पे अपने आपको लाकर करके उगने वाले हजारों पेड़ों मैं आप भी अपना नाम दर्ज करवा सकते हैं आप इस तरह से उसको ज़वाब दे सकते हैं तो यह सारे कुछ बेसिक सवाल थे जो एक rotation में हमारे सामने आते हैं बाकी ऐसे इतने ज़्यादा सवाल आते नहीं है और फिर भी कुछ ऐसे सवाल जो कि हम जवाब लेना चाहते हैं तो इस प्रिगती सुत्तर भुक को जरूर पढ़िए जहां 60 सवालों के जवाब इसमें दिये हुए इसको साथ रखी हमेशा इस किताब को पढ़ करके उनके जवाब डूढ़िए और मैं तो ये बोलता हूँ कि इस किताब को हमेशा साथ रखी है कोई भी वेक्ती कोई शवाल करे तो उस सवाल को निकाल करके उसको खुद को पढ़वा दीजिए किसा भी ये पढ़ लीजिए आप इसका जवाब दूसरी चीज गॉन्फिडेंस में रहिए मैं लास्ट में यही बात बोलूँगा आपका गॉन्फिडेंस आपका जोस आपकी चेहरे की स्माइलिंग सेमने वाले का जवाब खत्म कर देगी मेरे साथ प्रेक्टिकल ऐसा कई बार हुआ कि मेरे टीम के लीडर शुरुआ तो मेरे को लेके जाते थे सर एक विक्ति है जोна सबस्क्राइब जबरदस और खुस वह जाता था सर मिलके बहुत अच्छा लगा सर आप बड़े स्मार्ट है सार उसकी दो तारिफ करता था उसके दस में से आठ सवाल के गायबी हो जाते थे तो आपका confidence आपका जोस आपके चेहरे के smiling सामने वाले के सवाल बढ़ाएगी और कम करेगी वो कैसी है वो है या नहीं है ये तै करेगी कि सामने वाला किस तरह के सवाल करे करेगा sense वाले करेगा तो आप पर हम पर बहुत कुछ defend करता है कि हमारी मुलाकात और हमारा first impression कैसा रहता है इस बात पे भी बहुत कुछ डिपेंड करता है और फिर भी हमSelf के प्रोफेशन में है हमें तैयार रहना है सवालों का जवाब देने के लिए हमने अपने आपको तैयार करना है और तैयार करना के लिए एक ही जरिया है कि आप परगिति सुत्र को पढ़िए इसमें सवालों के जवाब है सारे और इनको पढ़ करके इनका इस्तमाल करके आप अपनी टीम बढ़ा सकते हैं वैस इन चीजों का जरूर ध्यान रखें कोई समस्या नहीं है जिसका धर्ती पे समाधान नहीं है याद रखें दुनिया में जो भी परसंड बने उनके उत्तर ज जाएगा ना कुतरक वाले लोगों से जादा मिलना है वितर कुतरक वालों से ना हमें कुतरक वाले लोगों से कुतरक करना है हमें जैन्वन सवालों का जैन्वन जवाब देना है और उसके साथ हमारा रिलेशन बना रहे है इस तरह से हमें करते रहना है इस बिजिनिस में ए लगातार लोगों के बीच में ना कोई किताब ना कोई audio video समझा सकता जो लोगों के बीच में जा करके हम सीखते हैं वहाज़ आप जाएंगे तरह-तरह के सवाल आएंगे mistakes होंगी अना practice करेंगे तो confidence level आई होगा practice से mistakes सबस्यार सब्सक्राइब हगे यइज पर। करेगी आच्छा करने के लिए प्रक्टीश ही हमें बैटर करेगी अच्छा करने के लिए जैसा कि आपको लगता है न मेरे अप्लाइन अच्छा जवाब देता है मेरे अप्लाइन के पास हर सवाल का जवाब होता है वो अप्लाइन पैदा होने से नहीं दे रहा है वो इस बिजनिस में आने आने वाले दिन स दे रहा है उसको अच्छा बनाए उसकी प्रक्टिक्षिंग उसको लगातार फिल्ड में जाने से लगातार जब हम जाएंगे रोजा ना काम करेंगे डेलि जाएंगे तो हम यहां पर प्रफेक्ट बन जाएंगे और एक दिन ऐसा आएगा कि आपकी मुलाकाते ही लोगों को इस हमारी जर्णी, हमारी यात्रा का एक पढ़ाव है, ये सवाल पढ़ाव है, इनसे हमें आगे बढ़ते रहना है, जैसे हम जब कहीं भी जाते हैं, तो रस्ते में कोई इस्टेशन आता है, तो इस्टेशन नहीं अट सकता, हमें ही उसी को क्रोस करना पढ़ता है, ऐसे ही आपको वहां से निकलना है और अगले के पास जाकर के अपनी नई तैयारी के लिए नए काम करने के लिए नए लोगों के साथ मुलाकात करने के लिए हमेसा तैयार रहना है और पिछले वाले का लगातार हमें मुलाकात करके फोल अप करते रहना है इसी तरह से हमारी एक दिन बड़ी टीम बन जाएगी, पता ही नहीं चलेगा कब दो की बनी, कब दो हजार कीर, कब दो लाग कीर, कब दो करोड की बन जाएगी, तो लगातर चलते रही है, हमारी शुब कामने आपके बहुत-बहुत साथ है, जिन्दगी के जुरून को, जवानी के साथ जोड़ दो, इस उसका सबसे बैस वर्चिन आज आपने दिया है, और सारे तरीके से आपने समझाया कि कैसे कैसे कौन सी कौन सी टेकनिक को यूज करके इंसान चाहे, तो अपना फॉल अप को मजबूत बना सकता है, क्लोजिंग बहतरीं कर सकता है, और आपने बिजनस में सक्सेस के लिए चा काना कोई बड़ तेक